ओम घृणी सूर्याय नमः। आप सभी का आपके अपने YouTube channel kitcat stories पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप सुनेंगे रविवार व्रत कथा, साथ ही जानेंगे पूजा विधि के बारे में। जेठ मास के जितने भी रविवार होते हैं उन सभी में आपको एक ही तरह की पूजा विधि अपनानी चाहिए और एक ही कथा आपको हर रविवार के दिन सुननी चाहिए। आज की इस वीडियो में एक बहुत ही ज़रूरी सूचना आप सभी भक्तों के लिए है और ख़ासकर उन भक्तों के लिए है जिन्होंने हमारे चैनल पर बहुत पहले से ही हर महीने की कथाएं सुनना प्रारंभ किया है। ऐसे में मैं आपको बता दूं कि आपको हमारे चैनल पर हर महीने के महात्म्य की कथाएं लगातार मिलती रहेंगी, क्योंकि कई बार ऐसा समय भी आ जाता है कि जब मैं आपके कमेंट्स का उत्तर ना दे पाती हूँ, तो ऐसे में आप बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा, क्योंकि आप सभी की दुआओं से और आप सभी के आशीर्वाद से इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स आप करते हैं, तो आप सभी के प्यार और आशीर्वाद से हमारे घर में बहुत जल्दी एक नन्हा मेहमान आने वाला है, जिसके कारण हो सकता है कि आने वाले कुछ समय में बहुत ज़्यादा व्यस्त रह सकूं, हो सकता है आपके प्रश्न का, आपके कमेंट्स का रिप्लाई ना दे पाऊँ। लेकिन आप सभी की सुविधा के लिए और आप सभी का प्यार देखते हुए जितने भी व्रत त्यौहार हमारे हिंदू धर्म में प्रचलित हैं, चाहे वो एकादशी हो, पूर्णिमा, अमावस्या हो या आने वाले जो भी प्रमुख त्यौहार हैं, उन सभी की कथा और पूजा विधि की वीडियो, साथ ही आने वाले कुछ महीने के महात्म्य की कथाएं मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दी हैं, जो कि आपको समय-समय पर लगातार उसी तरह से मिलती रहेंगी जिस तरह से अब तक मिलती आई हैं। बस आप मेरे लिए थोड़ी सी और दुआएं कीजिएगा कि सब कुछ सही हो और मैं जल्दी आप सभी के बीच में पहले की तरह से आ सकूं। अगर आप जेठ के महीने से सूर्य देवता की पूजा करके उपवास प्रारंभ करना चाहते हैं तो आप उपवास भी प्रारंभ कर सकते हैं। आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार चाहें तो केवल जेठ मास के रविवार के व्रत रखने का संकल्प ले सकते हैं या फिर लगातार एक साल तक। अगर किसी कारण से आप उपवास रखने में असमर्थ हैं तो भी आपको रविवार के दिन सूर्य देवता की पूजा विधि विधान से करनी चाहिए और व्रत की कथा पढ़नी और सुननी चाहिए।
कहते हैं कि जो भी व्यक्ति रविवार का व्रत ना भी कर पाए तो उन्हें ब्रह्म मुहूर्त में उठकर या फिर सूर्योदय से पहले उठकर सूर्य देवता को अर्घ जरूर देना चाहिए। अर्घ देते समय तांबे के लोटे में जल, रोली और अक्षत साथ ही लाल फूल मिलाकर अर्घ दिया जाए तो कहते हैं अगर जीवन में कोई भी अशुभ समाचार आपको मिल रहे हों या आपके जीवन में परेशानियां बहुत ज़्यादा हों तो वो सारी परेशानियां भी सूर्य देवता की कृपा से दूर हो जाती हैं। अब जो लोग रविवार का व्रत करते हैं उनके लिए सबसे ज़रूरी बात कि अगर आप व्रत लेना चाहते हैं तो सबसे पहले तो व्रत का संकल्प आप पहले दिन जरूर लें कि आप कितने व्रत रखना चाहते हैं। साथ ही रविवार के व्रत में नमक का प्रयोग नहीं किया जाता है और पूजा करते समय लाल या नारंगी रंग के वस्त्र पहनकर पूजा करनी चाहिए। रविवार के दिन सुबह घर की साफ सफाई करने के साथ ही स्नान करके सूर्य देवता को अर्घ दें। पूर्व दिशा की तरफ मुंह करते हुए आप सूर्य देवता को अर्घ देने वाले लोटे में रोली, अक्षत, कुमकुम और लाल फूल जरूर डालें। इसके बाद धूप दीपक जलाकर सूर्य देवता की भी पूजा करनी चाहिए। एक आसन पर बैठकर पूर्व दिशा की तरफ अपने मंदिर में पूजा करनी चाहिए। सूर्य देवता के मंत्र का जाप करना चाहिए। सूर्य देवता को प्रसन्न करने का सबसे आसान मंत्र होता है गायत्री मंत्र। गायत्री मंत्र का आप यथासंभव 108 बार या अपनी सामर्थ्य के अनुसार जाप कर सकते हैं। आप चाहे मंत्रों का जाप कितनी भी संख्या में क्यों ना करें, सबसे ज़रूरी होता है उस मंत्र के प्रति आपका विश्वास, आपके मन की सच्ची भक्ति। इसलिए अगर आपने संकल्प दृढ़ निश्चय होकर किया है, आपका व्रत आप जो भी रखना चाहते हैं सच्चे मन से अगर रख रहे हैं, किसी के साथ ना तो कुछ बुरा कर रहे हैं, सबका भला अगर आप सोच रहे हैं, गलती से भी मन में आपके किसी के प्रति कोई बुरा विचार नहीं आता है, तो कहते हैं भगवान ऐसी पूजा को और ऐसे व्रत को जरूर स्वीकार करते हैं। इस तरह से सुबह अपने सभी आराध्य देवी देवताओं की, अपने कुल देवी देवताओं की पूजा करें और फिर व्रत की कथा जरूर सुने। व्रत की कथा भी इसी वीडियो में मैं आपको अभी सुनाऊंगी। साथ ही आरती करें और आरती करने के बाद क्षमा याचना करें और अपना व्रत प्रारंभ करें। रविवार के व्रत में आपको बहुत ज़्यादा नियमों का पालन करने की ज़रूरत नहीं होती है। शाम की पूजा करने के बाद आप भोजन में गेहूं की रोटी, दलिया, दूध, दही या घी का प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ ही मीठा भोजन आज के दिन आपको करना चाहिए। जो भी भोजन आप कर रहे हैं उसका भोग आप अपने सभी आराध्य देवी देवताओं को जरूर लगाएं और सूर्य देवता के नाम से कुछ ना कुछ भोजन का दान आज के दिन आप कर सकते हैं। आप चाहें तो किसी गाय के लिए भोजन निकाल सकते हैं या फिर अपनी छत पर पक्षियों के लिए दाना पानी भी आप रख सकते हैं। कहते हैं रविवार का व्रत रखने वाले या फिर सूर्य देवता की पूजा करने वाले भक्तों को खासकर रविवार के दिन चावल में दूध और गुड़ मिलाकर खाना चाहिए। इससे अगर कुंडली में सूर्य ग्रह से संबंधित कोई भी दोष आपके जीवन में है तो उसका बुरा प्रभाव आप पर नहीं पड़ता। साथ ही जो भी भक्त सच्चे मन से और नियमों के साथ रविवार के दिन सूर्य देवता की पूजा कर उपवास रखते हैं, उन्हें मान सम्मान में कभी कमी नहीं आती, उन्हें जीवन में सदा सुख प्राप्त होता है, धन, यश और उत्तम स्वास्थ्य भी प्राप्त होता है।
पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में किसी गांव में एक बुढ़िया रहती थी। वो नियम से रविवार का व्रत किया करती थी। रविवार के दिन सूर्योदय से पहले उठकर बुढ़िया स्नान आदि से निवृत्त होकर अपने आंगन को गोबर से लीपकर साफ करती। उसके बाद सूर्य भगवान की पूजा करती और कथा सुनकर सूर्य भगवान को भोग लगाकर दिन में एक समय ही भोजन किया करती। इसी तरह रविवार का वो नियमपूर्वक व्रत करती थी। सूर्य भगवान की कृपा से बुढ़िया को किसी प्रकार की कोई चिंता, कोई दुख नहीं था। उसका घर धन धान्य से भरा हुआ था। उस बुढ़िया को सुखी देखकर उसकी पड़ोसन उससे बहुत जलती थी। बुढ़िया रोजाना अपनी पड़ोसन के आंगन में बंधी गाय का गोबर लेकर आती और उससे अपना घर लीपती थी।
अब शनिवार के दिन रात को एक दिन पड़ोसन ने अपनी गाय को घर के भीतर बांध दिया ताकि बुढ़िया अगले दिन अपना घर ना लीप सके। उधर रविवार की सुबह जब बुढ़िया उठी और लीपने के लिए गोबर लाने के लिए अपनी पड़ोसन के घर गई तो देखा गाय तो आंगन में बंधी भी नहीं थी। इस कारण रविवार के दिन बुढ़िया जो है गोबर ना मिलने के कारण अपना आंगन नहीं लीप पाई। आंगन ना लीप पाने के कारण उस बुढ़िया ने उस दिन सूर्य भगवान को भोग भी नहीं लगाया और उस दिन स्वयं भी भोजन नहीं किया। सूर्यास्त होने पर वह बुढ़िया भूखी प्यासी ही सो गई। रात हुई तो सूर्य भगवान ने उसे सपने में दर्शन दिए और व्रत न करने का तथा उन्हें भोग ना लगाने का कारण पूछा। तब बुढ़िया ने बहुत ही करुण स्वर में अपनी पड़ोसन के द्वारा घर के अंदर गाय बांधने और गोबर न मिल पाने की बात कह दी। तब स्वप्न में ही सूर्य भगवान ने अपनी अनन्य भक्त बुढ़िया की परेशानी का कारण जानकर उसके सब दुख दूर करते हुए कहा, हे माता, तुम हर रविवार को मेरी पूजा और व्रत करती हो। मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ और तुम्हें मैं ऐसी गाय प्रदान करूंगा जो तुम्हारे घर आंगन को धन धान्य से भर देगी। तुम्हारी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। स्वप्न में उस बुढ़िया को ऐसा वरदान देकर सूर्य भगवान अंतर्ध्यान हो गए। प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उस बुढ़िया की आंख खुली तो वह अपने घर के आंगन में एक सुंदर गाय और बछड़े को देखती है। गाय और बछड़े को देखकर वो हैरान हो गई। अब जब घर में गौ माता और उनका प्यारा सा बछड़ा हो तो उनके चारे की चिंता तो होगी ही। अब बुढ़िया ने जल्दी से गाय को आंगन में बांधा और उनके लिए चारा लाकर उन्हें खिला दिया। पड़ोसन ने उस बुढ़िया के आंगन में बंधी हुई सुंदर गाय और बछड़े को देखा, तब तो वह बुढ़िया से और अधिक जलने लगी। तभी क्या हुआ कि गाय ने सोने का गोबर कर दिया। गोबर को देखते ही पड़ोसन की आंखें हैरानी से फटी की फटी रह गईं। उस समय क्योंकि बुढ़िया गाय के आसपास नहीं थी तो पड़ोसन ने उस बुढ़िया को आसपास ना देखकर तुरंत उस गोबर को उठाया और अपने घर ले आई और वहां पर अपनी गाय का गोबर रख दिया। सोने के गोबर से पड़ोसन कुछ ही दिनों में धनवान हो गई, क्योंकि भोली भाली बुढ़िया को तो कुछ पता ही नहीं था। और उधर चालाक पड़ोसन हर दिन जैसे ही गाय गोबर करती और वो सोने का हो जाता, अपने घर में रख लेती और बदले में अपनी साधारण गाय का गोबर सोने के गोबर की जगह पर रखकर आ जाती। अब गाय जो थी वो हर दिन सूर्योदय से पहले सोने का गोबर करती। इस प्रकार बुढ़िया के उठने से पहले ही पड़ोसन उस गोबर को उठाकर ले जाती। काफी दिन तक ये सब चलता रहा और बुढ़िया को सोने के गोबर के बारे में पता ही नहीं चला। अब बुढ़िया पहले की तरह हर रविवार को नियम पूर्वक भगवान सूर्यदेव का व्रत करती रही और कथा सुनती रही। सूर्य भगवान को जब पड़ोसन की चालाकी का पता चला तब उन्होंने एक दिन बड़ी तेज की आंधी चला दी।
जब तेज तेज हवाएं चलने लगी, जोर जोर से पेड़ हिलने लगे, तो बुढ़िया ने अपनी गाय को घर के भीतर बांध दिया ताकि गाय को कोई नुकसान न पहुंच सके। उधर नियम के अनुसार गाय ने गोबर किया, क्योंकि गाय तो घर के भीतर बंधी हुई थी। अब जब गाय ने गोबर किया तो वो तुरंत सोने के गोबर में परिवर्तित हो गया। अब जब बुढ़िया ने सोने का गोबर अपने घर के अंदर पड़ा देखा तो बड़ी हैरान हो गई और उसे खुशी भी हुई कि सूर्य देवता ने उसे बहुत बड़ा वरदान दे दिया है। इतने बड़े चमत्कार की उम्मीद तो बुढ़िया को कभी नहीं थी। बस क्या था, उसी दिन से वह बुढ़िया गाय को घर के भीतर ही बांधने लगी। उधर पड़ोसन सोने का गोबर नहीं ले जा पाई। अब सोने का गोबर जब वो नहीं ले जा पाई तो और अधिक ईर्ष्या करने लगी। सोचने लगी कि इस बुढ़िया को मैं कैसे सबक सिखाऊं। ये बुढ़िया तो सचमुच बड़ी चालाक निकली। पहले तो घर के बाहर अपनी गाय बांधती थी, तब मुझे सोने का गोबर ले जाने में कोई परेशानी नहीं होती थी। अब तो ये घर के भीतर अपनी गाय बांधती है और मुझे अब तो बहुत दिनों से सोने का गोबर भी नहीं मिला। उधर भोली भाली बुढ़िया जो थी वो रोज सोने का गोबर पाकर बहुत धनवान हो गई। अब जब बुढ़िया धनवान हो गई तो उसकी पड़ोसन जो थी वो बुरी तरह जल भुनकर राख होने लगी, बहुत ईर्ष्या करने लगी। अब की बार उसने अपने पति को नगर के राजा के पास भेज दिया और बुढ़िया के पास सोने का गोबर देने वाली गाय है ऐसा अपने पति से कहलवा भेजा ताकि राजा को पता चले तो राजा उसकी गाय को अपने कब्जे में कर ले। राजा ने जब ये बात सुनी तो उसने अपने कुछ सैनिक भेजकर बुढ़िया की गाय लाने का आदेश दे डाला। अब सैनिक जो थे वो बुढ़िया के घर पहुंच गए। उस समय बुढ़िया सूर्य भगवान को भोग लगाकर स्वयं भोजन ग्रहण करने ही वाली थी। तभी राजा के सैनिक जबरदस्ती गाय और बछड़े को महल की तरफ ले चले। बुढ़िया ने उनसे बहुत प्रार्थना की कि वो उसकी गाय को ना लेकर जाएं। बहुत रोई गिड़गिड़ाई, लेकिन राजा के सैनिक नहीं माने क्योंकि राजा का आदेश था। अब गाय और बछड़े के चले जाने से बुढ़िया को बहुत दुख हुआ। मारे दुख के उस दिन बुढ़िया ने कुछ नहीं खाया और भूखी प्यासी ही सारी रात सूर्य भगवान से अपनी गाय और बछड़े को लौटाने के लिए प्रार्थना करती रही। उधर गाय राजा के महल में पहुंच चुकी थी। ये देखकर राजा बड़ा खुश हुआ। सुबह जब राजा ने सोने का गोबर देखा तो उसके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। उधर सूर्य भगवान को भूखी प्यासी बुढ़िया को इस प्रकार रोते देखकर, इस प्रकार दुख में देखकर और प्रार्थना करते देखकर बहुत दया आ गई। उसी रात को सूर्य भगवान ने राजा को स्वप्न में दर्शन देकर कहा, हे राजन, बुढ़िया की गाय और बछड़ा तुरंत लौटा दो, नहीं तो मैं तुम पर विपत्तियों का पहाड़ गिरा दूंगा। तुम्हारे राज्य में भूकंप आ जाएगा, तुम्हारा महल नष्ट हो जाएगा और तुम्हारे राज्य में अकाल पड़ जाएगा। सपने में सूर्य भगवान के ऐसे वचन सुनकर भयभीत राजा ने प्रातःकाल उठते ही गाय और बछड़ा बुढ़िया को लौटा दिया और राजा ने अपनी तरफ से बहुत सारा धन भी बुढ़िया को उपहार स्वरूप दिया और अपनी गलती के लिए क्षमा भी मांगी। राजा ने पड़ोसन और उसके पति को उनकी इस दुष्टता के लिए दंड भी दिया। साथ ही राजा ने इसके बाद से अपने राज्य में घोषणा करवा दी कि सभी स्त्री पुरुष रविवार को व्रत किया करें और राजा की प्रजा ने भी ऐसा ही किया। रविवार का व्रत करने से सभी लोगों के घर धन धान्य से भर गए, चारों ओर खुशहाली छा गई, सभी लोगों के शारीरिक कष्ट और बीमारियां दूर हो गई, निसंतान स्त्रियों की गोद भर गई। राज्य में सभी स्त्री और पुरुष सुखी जीवन यापन करने लगे। बोलिए सूर्य देवता की जय।